आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 1 history honours, ये चैप्टर 12 है और इससे पहले हम लोग चैप्टर 11 तक बहुत अच्छा से पढ़ लिए हैं और इसके बाद और एक चैप्टर है, ये पेपर जो 1 है इसमें और एक चैप्टर है। पेपर 1 में जो है पेपर 1 ध्यान रखिएगा, पेपर 1 में और एक चैप्टर है। इसके बाद हम लोगों का ये पूरी तरीके से पेपर 1 कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम लोग पेपर 2 चालू करेंगे। देखिए इससे पहले चैप्टर 11 तक अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां देख सकते हैं, या इसी चैनल पर प्लेलिस्ट भी बना हुआ होगा, वहां से भी देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग चैप्टर 12 शुरू करते हैं और जल्द से जल्द इसको खत्म कर लेंगे। उसके बाद चैप्टर और एक चैप्टर इसमें क्या होगा, बचेगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं गुप्त साम्राज्य के बारे में। गुप्तों के बारे में अब पढ़ना चालू करेंगे। जिस तरह से पहले पढ़े थे उस समय चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, जैसे, जैसे चंद्रगुप्त मौर्य और मौर्य वंश के बारे में जिस तरीके से हम लोग पढ़े थे, जितना बड़ा उनका साम्राज्य था, ठीक ठाक उसी तरीका से गुप्त साम्राज्य भी उतना ही बड़ा विकसित हुआ। ध्यान रखिएगा, उतना ही बहुत बड़े क्षेत्रों में क्या हुआ, विकसित हुआ। तो वही गुप्त साम्राज्य के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इससे पहले वाला में हम बताए थे गुप्त साम्राज्य जो थे वो कैसे ये उत्पन्न हुए। तो इसको आप लोगों तो जानते होंगे I S P के, इंडो ग्रीक, शक, पहलव और कुषाण। तो देखिए इंडो ग्रीक का तो काम शुरू में खत्म हो गया था। इंडो ग्रीक का काम क्या हुआ था, शुरू में ही खत्म हो गया था। और शक जो थे, शक बहुत दिन तक, अभी देखिएगा शकों का शासन भारत के कुछ कुछ क्षेत्रों में अभी है, ध्यान रखिएगा। जब तक ये गुप्त साम्राज्य भी है और ये कुषाण भी है, उस समय तक शकों का ही, उस समय तक भी शकों का भारत में अलग अलग छोटे छोटे जगहों पर शासन स्थापित है। तो शक तो अभी चल ही रहे हैं। पहलव का उसी समय काम खत्म हो गया। कुषाणों का देखिए कनिष्क के बाद इस कुषाण वंश, इससे पहले कुषाण वंश पढ़ रहे थे, कनिष्क के बाद एक हुविष्क हुआ, उसके बाद उतना योग्य शासक नहीं हुए, जिसके कारण वो जो वंश है वो धीरे धीरे विनाश की ओर पहुंचने लगा। अब देखिए कुषाण वंश भी कोई छोटे मोटा वंश नहीं था, आप ये मत समझिए कि ये छोटा मोटा वंश था। कुषाण वंश था वो भी बहुत बड़ा था। अब देखिए समझिए यहाँ पर, ऐसे मैप से थोड़ा समझ लेते हैं, थोड़ा मैप से इसको समझिए। जो कुषाण वंश था, ये कुषाण, एक मिनट एक मिनट, कुषाण वंश था वो भारत के अधिकतर हिस्सों में फैला हुआ था। कुछ जगहों तो वो प्रत्यक्ष शासन कर रहे थे और कुछ जगहों पर वो अप्रत्यक्ष शासन कर रहे थे, ध्यान रखिएगा। देखिए जो कुषाण वंश थे प्रत्यक्ष शासन तो यहाँ इधर कर रहे थे और इधर वाले क्षेत्र पर भी उनका अधिकार था, ये वाला क्षेत्र पर भी कुषाणों का अधिकार था। लेकिन ये देखिए अब ये रह तो यहीं पर है था, मान लीजिए ये अपना कनिष्क ने अपना राजधानी ये पेशावर को बनाया था, तो रह तो यहीं पर रहा था, लेकिन बाकी जगहों पर छोटे छोटे सामंत रखा था। क्या रखा था? छोटे छोटे सामंत, ये भी राजा होते थे, ध्यान रखिएगा। कनिष्क के समय भी सामंती व्यवस्था चलने लगी। तब सामंती व्यवस्था क्या होती थी? सामंत तो होते थे, ध्यान समझिएगा, सामंत, सामंत कौन से होते थे? ये महाराज, महाराज, ये महाराज की उपाधि धारण करते थे और महाराजा, महाराजा धीराज का उपाधि जो था वो मेन जो राजा था वो धारण करता था। सामंत जो होते थे वो महाराज की उपाधि, अगर किसी में महाराज लग गया किसी राजा के नाम में अगर महाराज लग गया तो समझ लीजिए कि वो सामंत है। तो सामंत कौन होते थे? मान लीजिए यहाँ पर कनिष्क बैठा हुआ शासन कर रहा है और ये सब छोटे छोटे जगहों के राजा बनाए गए हैं और राजा बनाए गए, ये क्या कर रहे थे? कर इकट्ठा कर करके और किसको दे रहे थे? ये कनिष्क को मतलब भेजा जा रहा था। और कनिष्क के बाद भी जो शासक हुए वो सब इस सामंती व्यवस्था को लागू रखे। लेकिन कनिष्क के बाद जो छोटे छोटे शासक हुए, कनिष्क के बाद जो शासक हुए वो उतने योग्य नहीं हो पाए और ये सारे जगहों पर अपना नियंत्रण स्थापित नहीं कर पाए। अब ये देख रहे थे सामंत कि अरे तो राजा कमजोर है, जब राजा कमजोर है तो अपने छुड़ाने की कोशिश तो करेंगे ही करेंगे, ये अपने स्वतंत्र होने की कोशिश करेंगे कि क्या कौन सामंत नहीं चाहेगा कि हम खुद को अपने आप को राजा घोषित करें, हम किसी और को टैक्स ना दे, कौन नहीं चाहेगा, ये सब चाहेंगे। तो सारे अधिकतर जो कनिष्क के बाद अधिकतर जो सामंत थे वो अपने आप को आजाद घोषित करने लगे और एक समय ऐसा आया कि सारे सामंतों ने अपने आप को आजाद घोषित कर लिया। लेकिन बात यहाँ पर ये हुआ कि जो दूर वाले सामंत थे वो सब पहले अपने आप को आजाद घोषित कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर कितना भी कमजोर शासक होगा, आप यहीं से कहिएगा कि हम अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर रहे हैं, हम आपके राज्य में नहीं रहेंगे, तो नजदीक आके पीट नहीं देगा, पीट सकता है ना आपको, क्या क्या कर सकता है, आपसे वो सामंत वाला पद भी छीन सकता है क्योंकि नजदीके में है। लेकिन इधर दूर है तो इधर आने में भी उसको खर्च लगेगा, सब सेना लेकर आना, और ये वो कमजोर भी है क्योंकि कनिष्क के बाद सब कमजोरे होने लगे, तो ये आने का इधर कोशिश नहीं करेगा। तो इधर वाले जो क्षेत्र में शासक थे, ये वाले क्षेत्र में जो शासक थे वो छोटे छोटे जगहों पर अपने बिहार वाले क्षेत्र हो गया, उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र हो गया, ये सारे क्षेत्रों में छोटे छोटे शासक थे, अपने आप को स्वतंत्र घोषित करने लगे, जिसमें से गुप्त वंश भी एक था, ध्यान रखिए गुप्त वंश भी एक था। अब ये कुषाणों से जो सामंत अलग हुए, ये राजतंत्र, ध्यान रखिएगा राजतंत्र यानी राजा वाले और कुछ गणतंत्र भी हुए थे। गणतंत्र मतलब यहाँ पर राजा का शासन नहीं चलता था। देखिए जो सामंत होते थे कुछ जगहों पर ऐसे सामंत होते थे कि गणतंत्र वाले शासन होते थे, वहां पर चुनकर और एक राजा बनाया जाता था। जैसे इसमें दो गो प्रमुख थे गणतंत्र वाले में, राजतंत्र वाले में वही थे। देखिए एगो तो गुप्त थे, खुद गुप्त थे जो स्वतंत्र हुए थे, इसी से कुषाणों से ही स्वतंत्र हुए थे, नाग, इक्ष्वाकु। अब देखिए ये जो चारों थे, ये चार और इसके अलावा और भी बहुत सारे थे, ध्यान रखिएगा। ये आभीर होगा, यहाँ पर आभीर, आभीर होगा। अब यहाँ पर देखिए और भी बहुत सारे थे जो इससे स्वतंत्र हुए थे, और इसमें भी गणतंत्र में भी लगभग दो का नाम, आप कहेंगे कि सबका नाम क्यों नहीं हम लोग याद रख रहे हैं, इसलिए नहीं याद रखेंगे, सबकी जरूरत नहीं पड़ती है, जो मुख्य मुख्य थे उन्हीं का हम लोग नाम क्या करेंगे, याद रखेंगे। अब देखिए इसमें से, इसमें से भी आ, यहाँ पर मालवा, मालवा ये वाला क्षेत्र मालवा, और उसके बाद लिच्छवी। लिच्छवी को तो आप लोग पहचानते होंगे, लिच्छवी पहले भी उस समय भी अजात शत्रु के बारे में भी जब हम पढ़ रहे थे तो अजात शत्रु को उस समय भी लिच्छवी का नाम आया था, उस समय भी वो क्या था, गणतंत्र था। इस समय भी देखिए ध्यान रखिए गणतंत्र वाला ही श्रेणी में लिच्छवी आ रहा है। तो लिच्छवी में हमेशा से गणतंत्र रहा है, ये लिच्छवी का एक बात ही रहा है कि हमेशा से वहां पर क्या रहा है, गणतंत्र रहा है।
अब ये सारे स्वतंत्र हुए, लेकिन इसमें तो सबसे ज्यादा बड़ा उत्पन्न हुआ गुप्त वंश। जैसे हम लोग जब पढ़ रहे थे, जब महाजनपद काल पढ़ रहे थे, उसमें भी सोलह गो महाजनपद था ना, उसमें से एगो सबसे प्रमुख कौन निकला? मगध महाजनपद, जो सबसे बड़ा हुआ। ठीक वैसे ही गुप्त साम्राज्य सबसे बड़ा हुआ। देखिए गुप्त साम्राज्य सबको अपने अंदर समेट लेगा। तो चलिए गुप्त वंश के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। गुप्त वंश कौन थे? गुप्त वंश हमें लगता है कि अभी तक क्लियर हो गया होगा। ये सारे जो लोग थे वो कुषाणों के सामंत थे, ये सब कुषाण के सामंत थे। अब जब देखे कुषाण वंश का कमजोर शासक हुआ तो अपने आप निकलने लगे, ये सब अपने आप को क्या घोषित करने लगे, स्वतंत्र, हम राजा है, क्या कर लोगे। ये धमकी देते थे इधर से, इधर से धमकी देते थे कुषाणों को। यहाँ पर जो कुषाण वंश के जो राजा रहते थे इनको धमकी दिया करते थे ये सब कि आ, आओ जो करना वो क्या करो कर लो, हम हाँ आओ हमसे युद्ध लड़ोगे, इधर से इधर धमकी भेजवाया करते थे। तो वो अपने आप छोटे राजा थे तो, तो आ भी नहीं सकते थे। अब देखिए कमजोर होंगे आप इधर आकर लड़ने लगेंगे, नहीं लड़ेंगे तो आते भी नहीं थे, तो और इनका मनोबल बढ़ता जाता था। अब देखिए गुप्त वंश में सबसे पहला जो शासक हुआ वो श्रीगुप्त हुआ। कौन हुआ? श्रीगुप्त। अब ये देखिए ये क्या किया था, ये धमकी नहीं देता था, ध्यान रखिएगा, ये धमकी नहीं देता था। ये शुरू में अपने आ, अपने क्षेत्र इधर उत्तर प्रदेश वाले, शुरू में ये कौन कौन से क्षेत्र में ये रहे थे गुप्त वंश जो शुरू में थे वो ये उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश और उसके बाद बिहार वाले क्षेत्र में ये लोग रहे। तो गुप्त वंश जो श्री श्री गुप्त था, ये अपने आप को सिर्फ ये कहा था कि ये हमारा क्षेत्र है। क्या है? ये हमारा क्षेत्र है, अपने अपने क्षेत्र को दर्शा दिया था, ये हमारा क्षेत्र है, ये हमारा क्षेत्र है, ये इतना बड़ा क्षेत्र है, ये हम यहाँ के राजा है। तो क्या दिक्कत है इनको? कोई दिक्कत नहीं था। किनको को, कोई कुषाणों को कोई दिक्कत होगा? मान लीजिए आपको यहाँ का हम राजा बनाए और यहाँ कहे कि आप सामंत रहिए, यहाँ पर सामंत आपको बनाए, सामंत बनाए, तो यहाँ पर कहा जाए कि आप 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 कहिए कि हम यहाँ के राजा है, तो राजा बनाया गया, आपको अभी देंगे तो कोई दिक्कत है नहीं, यहाँ पर राजा है। श्रीगुप्त ने ज्यादा कुछ नहीं किया। उसके बाद आया घटोत्कच, कच, घटोत्कच। अब देखिए ये क्या किया, इसने देखा कि इससे पहले वाला जो राजा थे श्रीगुप्त, उन्होंने क्या किया था, ये अपने आप को राजा सिर्फ घोषित किया था, तो कोई दिक्कत नहीं था। गुप्त गुप्त वंश के जो ये सॉरी ये कुषाण वंश के जो शासक थे उनको कोनो दिक्कत नहीं था। चलो सामंत है, अपने आप को कि राजा का अभी दिया तो क्या दिक्कत है, राजा तो हम ही बनाए हैं उसको, कोनो दिक्कत नहीं है। अब श्रीगुप्त जब घटोत्कच आया तो इसने क्या किया, इसने कहा कि हम यहाँ का राजा तो हैं ही, और बाकी जो कुषाण वंश के जो शासक है उनका एंट्री यहाँ पर बैन है, वो नहीं आ सकते हैं, वो नहीं आ सकते हैं, उनका एंट्री बैन है। किनका? कुषाण वंश के जो शासक जो सामंत हमको बनाए हैं, अब उनका एंट्री यहाँ पर बैन है, हम उनके सामंत हैं। वो ये मानता था, ये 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 पूरा ये नहीं कहा दिया कि हम आपके सामंत नहीं है, ये कहा कि हम आपके सामंत हैं लेकिन हमको आ, आपको हम अपने राज्य में नहीं आने देंगे, अपने राज्य के आंतरिक मामला में आपको हस्तक्षेप नहीं करने देंगे। हाँ, जो भी सैनिक मदद हो सकता है वो हम आपको देंगे, आपको अपना सामंत भी ये हम आप, आपके सामंत भी हैं, ये सब कुछ आपको पहले जैसा ही है, लेकिन आपको अपने राज्य में नहीं आने देंगे। अब आपको जो करना होगा वो कर लीजिएगा। तो यहाँ पर तो कमजोर शासक थे तो ये आ नहीं सकते थे, कहे ठीक है कोई दिक्कत नहीं। देखिए इनका मन धीरे धीरे बढ़ रहा है, बोला जाता है ना, एक कहावत है कि धन का बढ़ना ठीक होता है, मन का बढ़ना ठीक नहीं होता, लेकिन यहाँ पर मन का बढ़ना ठीक है। देखो इनका मन कैसे बढ़ रहा है, ये आगे देखिए कैसे घटोत्कच जो हुआ, अब घटोत्कच के बाद इसने तो अपना घोषित कर दिया कि हाँ इतना हमारा है और बाहरी कोई नहीं आ सकते। इसके बाद आया चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम। अब इनका मन बढ़ा हुआ था पहले से ही, इसका मन थोड़ा सा बढ़ा, इसका थोड़ा सा ये पूरा एकदम बढ़ गया। अब ये आते ही पहले धमकाया, किसको धमकाया? इनको धमकाया, कहा कि अब हम अपने आप को स्वतंत्र राजा घोषित करते हैं और यहाँ पर स्वतंत्र है, किसी का हम सामंत नहीं है। और एक बात, किसी को हम सामंत नहीं है और जो भी कुषाण वंश के शासक या कोई भी वंश के शासक हमारे राज्य में एंट्री नहीं हो सकता है, और मतलब हम अपने आप को अपने आप में स्वतंत्र है और जिसको हमसे लड़ना है आके लड़ लीजिए। तो अब कुषाणों को अपना ही इधर उलझा हुआ था, ये कुषाण वंश अपने ही उलझे हुए थे, अपने ही इधर उधर के आक्रमणकारियों से ये लोग जूझ रहे थे, अपने ही लड़ रहे थे ये आसपास वाले क्षेत्रों से। तो ये क्या आकर इधर युद्ध लड़ेंगे लड़ेंगे जब अपने परेशान थे इधर इस क्षेत्र में आना, यहाँ से यहाँ आना। ये आपको देखने में लग रहा होगा अरे यहाँ से यहाँ आकर लड़ने में क्या दिक्कत है। आपको पता है ना यहाँ पेशावर से और इधर उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र में आना कितना बड़ा डिफिकल्ट काम था उस समय, वो भी पैदल आना पड़ता था, हवाई जहाज तो है नहीं कि उड़कर आइए आकर हिसाब निपटा कर इन लोगों का निकल जाइए, नहीं। क्या था उस समय आपको पैदल ही आना पड़ता था, तो बहुत दिन का समय लग जाता था, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर चंद्रगुप्त प्रथम ने खुद को क्या किया, स्वतंत्र राजा घोषित किया और महाराजा धीराज, महाराजा धीराज की उपाधि धारण किया, ध्यान रखिएगा, महाराजा धीराज की इसने उपाधि धारण किया। और उसके बाद इसने क्या किया, इसने और भी कई सारे कार्य किए। और एक बात, ये लोग इतने, आप एक बात कहेंगे कि ये इतने बड़े शासक थे तो इधर से मदद उदद लेकर और उनके पास सैनिक ताकत थी, इस पर आक्रमण नहीं कर सकते थे। देखिए क्या था, जैसे इनके पास सैनिक ताकत था ना, वैसे ही इनके पास भी सैनिक ताकत था गुप्तों के पास में, क्योंकि ये तो उन्हीं के सामंत है ना। और जितना भी आ, इनका सैनिक पार्ट, आ, ये सैन्य प्रणाली है, सबका सब तो इनके पास भी है ना, गुप्तों के पास भी है ना। जब इनके सामंत है तो एक ही जगह पर वैसे सैनिक प्रणाली थोड़ा रहेगा, सारे जगह पर एक ही तरह का सैनिक प्रणाली था। ये भी जानते थे कि कुषाणों के पास कैसा सैनिक प्रणाली, कुषाणों द्वारा ही इनके सैनिक प्रणाली सिखाया गया था, सैन्य व्यवस्था सब सिखाया गया था, सब कुछ था। तो ये भी ताकतवर थे क्योंकि सामंत इन्हीं के थे। तो इनके जितने जो भी ये कला सीखे थे, जो भी हथियार रखे थे, सब हथियार किसी के पास था, इनके पास भी था, क्योंकि इनके सामंत थे ही ये। तो यहाँ पर महाराजा धीराज किसने उपाधि धारण कर लिया और उसके बाद अपना साम्राज्य विस्तार, साम्राज्य विस्तार, इसने साम्राज्य विस्तार करना चालू किया। इसीलिए एक मिनट एक मिनट, इसीलिए इस वंश का जो वास्तविक संस्थापक है, इसको वास्तविक संस्थापक बोला जाता है, ध्यान रखिएगा, वास्तविक संस्थापक, संस्थापक बोला जाता है। इस वंश का वास्तविक संस्थापक इसी को बोला जाता है, ध्यान रखिएगा। इस वंश का माना जाता है कि ये वास्तविक संस्थापक है। और एक बात, ये साम्राज्य विस्तार अपना करना चालू किया आसपास वाले, देखिए एक योग्य राजा का गुण इसमें बहुत अच्छा से था। इसको पता था, देखिए राजा वही होता है जिसको पता होता है किससे लड़ना है और किससे दोस्ती करना है, किससे वैवाहिक संबंध बनाना है। तीन तरह से ही साम्राज्य विस्तार किए जाते थे, किए जाते हैं और आगे भी किए जाते रहेंगे। अभी तो लोकतंत्र है, अभी तो साम्राज्य विस्तार कैसे करेंगे, अभी तो आक्रमण करके ही साम्राज्य विस्तार करना पड़ेगा। नहीं तो देखिए साम्राज्य विस्तार पहले राजा किस तरह से तीन तरीके से करते थे। पहला, पहला सबसे पहला जो होता था वो होता था दोस्ती। दोस्ती करके किसी को मान लीजिए कोई ये राजा है, इतना छोटा राजा है, ये बगल वाला राजा से दोस्ती कर लिया तो इनका साम्राज्य विस्तार इतना हो गया। आप कहेंगे कि क्या ये राजा साम्राज्य दे देंगे? नहीं, जब दोस्त बन गए तो इनका सैनिक जो मदद होगा ये क्या मिल जाएगा। तो साम्राज्य विस्तार का मतलब यही होता था, सैनिक मदद मिले या आपको कर या टैक्स मिले। तो राजाओं को था कि बस सैनिक मदद मिल गया इतना ही हम हमारे ज़्यादा है। अब ये सैनिक मान लीजिए इसका दस हजार सैनिक है, इसका भी दस हजार सैनिक है, तो ये दोनों मिलकर कितना हो गया, बीस हजार सैनिक हो गया। तो अब बगल वाले जो क्षेत्र होगा वहां से क्या करते थे, युद्ध। दस दस कितना हो गया, बीस हजार अब सेना हो गया, तो इससे युद्ध करके आसानी से जीत जाते थे। तो ये पहला दोस्ती, दूसरा युद्ध और तीसरा वैवाहिक संबंध, यानी किसी बगल वाले राज्य की जो राजकुमारी उससे शादी हो गया, जब रिश्तेदारी हो गया तो अपने रिश्तेदार हो गए, रिश्तेदार जब हो गए तो सैनिक मदद देंगे ही। तो ये सब होता था तीन तरीका से। तो इसने भी साम्राज्य विस्तार करना चालू किया। और, और एक बात यहाँ पर साम्राज्य विस्तार चा-, करना चालू किया तो कुछ युद्ध भी करता था, कुछ ऐसा था कि, अ, कुछ जगहों से वैवाहिक संबंध, जिसमें से एक प्रमुख इसका वैवाहिक संबंध था, इसने लिच्छवी के राजकुमारी, ध्यान रखिएगा यहाँ पर लिख देते हैं लिच्छवी, लिच्छवी के राजकुमारी, ध्यान रखिएगा राजकुमारी, राजकुमारी जिनका नाम था कुमार देवी, कुमार देवी, कुमार देवी से इसने शादी किया। लिच्छवी के राजकुमारी कुमार देवी से इसने शादी किया और शादी करने के बाद लिच्छवी भी तो इस, इसी में मिल गया। शादी करने के बाद लिच्छवी वाला क्षेत्र भी, अ, इसी में मिल गया, मतलब रिश्तेदार हो गए। रिश्तेदार जब हो गए तो सैनिक मदद देंगे ही। अब सैनिक मदद देंगे तो इसने क्या किया, लिच्छवी की राजकुमारी से शादी करने के बाद एक सिक्का चलवाया। कैसा सिक्का चलवाया, सोना वाला सिक्का चलवाया। और सोना के सिक्का पर उस सिक्का का नाम था राजा रानी सिक्का। कौन सा सिक्का, राजा रानी प्रकार का सिक्का, ध्यान रखिएगा। सोना का जो सिक्का था उसका नाम था राजा, राजा रानी, रानी प्रकार का सिक्का था। अब इसमें क्या था, राजा रानी प्रकार के सिक्का में दिखाई तो दे रहा है ना, राजा रानी प्रकार का सिक्का था। इस सिक्का में क्या था, एक तरफ कुमार देवी का चित्र बना हुआ था और एक तरफ चंद्रगुप्त प्रथम का चित्र बना हुआ था, दोनों का चित्र बना हुआ था, एक तरफ कुमार देवी और एक तरफ, अ, चंद्रगुप्त प्रथम का, इसीलिए इस सिक्का का नाम रखा गया राजा रानी प्रकार का सिक्का, सोना का सिक्का, ध्यान रखिए। क्योंकि कुषाणों को समय भी सोने का अधिकता थी। अब जब कुषाण के सामंत है ये तो इनके पास भी सोना था, ये सोना का ठीक ठाक भंडार था इनके पास में। अब राजा रानी प्रकार के इसने सिक्का चलवाया और चांदी का पहला सिक्का चलवाने वाला, ध्यान रखिएगा, चांदी का पहला सिक्का गुप्त वंश से पहला ऐसा शासक था जिसने चांदी का भी सिक्का, इसने चांदी का भी सिक्का चलवाया था, ध्यान रखिएगा इस बात का। चांदी का सिक्का, चांदी का सिक्का, चांदी का इसने सिक्का चलवाया था, चांदी का इसने सिक्का चलवाया था। और एक बात, इसका जो पुत्र का नाम था, ध्यान रखिएगा, इसका पुत्र हुआ, उस पुत्र का क्या नाम था जो कि बहुत ही योग्य हुआ, जिसका नाम था समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त जो कि आगे आप पढ़ेंगे कि बहुत ही योग्य शासक हुआ। समुद्रगुप्त माना जाता है कि इसका जो घोड़ा है वो तीन आ, समुद्रों का पानी पीता था। ध्यान रखिएगा, कितने समुद्रों का? तीन समुद्रों का पानी पीता था। देखिए, जब इसके पिता योग्य हुए, पिता ऐसे ही थे कि अपने आप में मतलब थे कि हम इसके पहले कोई किसी को, कोई श्रीगुप्त था या घटोत्कच था, कोई अपने आप को स्वतंत्र राजा घोषित कर रहा था नहीं। जब इसके पिता ने खुद को स्वतंत्र राजा घोषित किया तो समझिए इसका बेटा कैसा होगा, बेटा को भी तो वैसे ही ट्रेनिंग दिया गया होगा ना। तो ये देखिए, समुद्रगुप्त को भी बढ़िया से एकदम ट्रेनिंग दिया गया था। और इसके बाद क्योंकि चंद्रगुप्त प्रथम अंतिम समय में जब वृद्ध हो गया तो अपने आप अपना पद का त्याग कर दिया और खुद संन्यास ग्रहण कर लिया। ध्यान रखिएगा, जैसे आप मौर्य वंश में देखे होंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य जो थे वो अंतिम समय में अपने पुत्र जिसका नाम था बिंदुसार, उसको अपना राज्य देकर और क्या हो गया, संन्यास ग्रहण कर लिए। ठीक है, वैसे ही ये चंद्रगुप्त प्रथम ने, देखिए वो भी चंद्रगुप्त थे, ये भी चंद्रगुप्त है, ये चंद्रगुप्त प्रथम ने अंतिम समय में संन्यास ग्रहण कर लिया और अपना पुत्र समुद्रगुप्त को क्या किया, गद्दी पर बैठा, क्योंकि इसको पता था कि हमसे योग्य, हमसे भी ज्यादा ये योग्य है कौन, समुद्रगुप्त। और इसको पता था कि हम वृद्ध हो चुके हैं, अब इसको शासन करने के लिए दिया जाए। ये स-, आ, माना जाता है कि संपूर्ण भारत पर, ये दक्षिण में भी, इधर भी, ये सारे जगहों पर अपना शासन स्थापित किया। जिस तरह से मौर्य वंश के समय भारत के अधिकतर हिस्सों पर मौर्य वंश का साम्राज्य था, उस, उस तरह से चंद्र समुद्रगुप्त के समय भी भारत पर इन, इन लोगों का गुप्त वंश का संपूर्ण मतलब भारत पर इन लोगों का क्या था, अधिकार था। तो आगे हम लोग समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ेंगे और सब कुछ पूरा विस्तार से पढ़ेंगे, क्योंकि अब इसके बाद इस चैप्टर है, इसके बाद और एक चैप्टर है, उसके बाद खत्म ही हो गया। तो हमें लगता है बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हमें लगता है समझ में आ गया होगा।